तो समर वेकेशन के बाद स्कूल खुल चुके हैं बच्चों के। आज फर्स्ट डे है स्कूल का और मैं सुबह सुबह पाँच बजे उठ गई हूँ और यहाँ पे उन लोगों के लिए टिफ़िन बना रही हूँ। अच्छा, मेरे दोनों बच्चे जो हैं ना, उन दोनों लोगों की पसंद अलग अलग है। तो तन्वी को आलू का पराठा पसंद आया और बाबू बोला कि मुझे रोटी का रोल बना करके दे देना। तो मैंने चालाकी की, उसी जो स्टफिंग मैंने बनाई थी आलू की, उसी स्टफिंग से इनको रोल बना करके और थोड़ा सा सॉस डाल करके दे दिया है। तो दोनों बच्चों का इस तरह से मैं सुबह सुबह टिफ़िन पैक कर देती हूँ और उधर बच्चे नहा धो करके तैयार हो गए हैं और बच्चे भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं आज स्कूल जाने के लिए। और यहाँ देखिए मैंने तन्वी की टिफ़िन पैक की है, उनको आलू का पराठा दिया है और साथ में ये पिज़्ज़ा वगैरह जो आता है ना, तो सॉस ऐसे मैं रख देती हूँ और वो यूज़ कर लेती हूँ बच्चों के टिफ़िन में।
एक्साइटेड हो? बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं लोग और अब निकलने वाले हैं। जाओ गेट खोलो, गेट खोलो आराम से।
तो अभी भी स्कूल में बच्चों को मास्क और सैनिटाइज़र लेकर के ही जाना है। मास्क के बिना स्कूल में एंट्री नहीं की जाएगी, ऐसा मैसेज आया था।
Bye bye, thank you.
तो अभी तो हम लोग मैनेज कर रहे हैं बच्चों को छोड़ने और ले जाने का, लेकिन जल्द ही इन लोगों के लिए ऑटो लगेगी क्योंकि धूप बहुत लग रही है तो बच्चों को दिक्कत हो रही है। और इसके बाद मेरा क्लीनिंग रूटीन शुरू हो जाता है, तो वो सब चीज़ें मैं आपके साथ किसी दिन शेयर करूँगी अगले वाले वीडियो में।
तो आज स्कूल खुल गया, बच्चे लोग स्कूल चले गए हैं और हम लोग जो है ये सुबह की चाय, मतलब ये लास्ट चाय है सुबह की, इसके बाद जो है अब खाना पीना होगा। हम लोगों ने खाना अभी नहीं खाया है, ग्यारह बज रहा है और आज मेरा बर्थडे है, तो आप सभी लोग मुझे विश कर सकते हैं और मैं सबको पहले से ही thank you बोल देती हूँ। <laughs> तो सारा काम हो गया है लगभग, बस खाना पीना बाकी है और बच्चों की छुट्टी अब तो एक दो बजे के करीब होती है, तो जाएंगे लोग लेने। और कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो छुट्टियाँ ख़त्म हो गई, सारे फंक्शन ख़त्म हो गए, घुमाई भी हो गई, सब कुछ हो गया और अब हम लोग रूटीन में वापस आ गए हैं, तो बड़ा रिलैक्स फील हो रहा है। और अभी अपने पौधों को मैंने नहीं दिखाया आप लोगों को, जैसा कि मैंने बताया था कि जब बारिश शुरू होगी तो मैं आप लोगों को अपना गार्डन दिखाऊंगी। और फिर चलिए आज गार्डन भी दिखाऊंगी, दिन में एक बार तो ज़रूर जाऊंगी। तो सारा रूटीन अब धीरे धीरे सेट हो जाएगा, बच्चे भी स्कूल जाने लगेंगे तो मेरा भी रूटीन सारा सेट हो जाएगा। और चाय ख़त्म कर लेते हैं और फिर देखिए पूरे दिन क्या क्या होने वाला है, सब कुछ आज के वीडियो में शेयर करूंगी, तो वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक और लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो बच्चे नहीं हैं घर में तो रौनक नहीं होती है और सब कुछ बहुत शांत शांत सा है। और देखिए मौसम कैसा।
तो बादल तो खूब बन रहे हैं लेकिन बारिश बिल्कुल नहीं हो रही है। अभी बादल लगे थे तो मैंने सोचा आपको दिखाऊं, और मैंने सोचा था पूरे दिन का वीडियो बनाऊंगी, लेकिन आज पूरे दिन इतना फ़ोन आया कि मैं बात करने में ही बिजी रह गई। बच्चे भी आए, उनको खिला पिला के सुला दिया था। उसके बाद शाम को ही सीधे मौका मिला, जब छत पे गए तो वहीं पे मैं शूट कर पाई। और यहाँ पे हम लोग छत पे आ गए हैं तो देखिए बाहर बच्चे खेल रहे हैं ना, तो बहुत ज़्यादा शोर आ रहा था, इसलिए यहाँ पे आवाज़ मैंने रिकॉर्ड किया लेकिन वो सही नहीं था, तो इसलिए वॉइस ओवर कर रही हूँ। और जब हम लोग यहाँ नहीं थे ना तो बारिश हो रही थी, जब यहाँ आ गए हैं तो हम लोग बारिश का वेट कर रहे हैं लेकिन बारिश नहीं हो रही है।
और चलिए आज आपको थोड़ा सा पौधों को दिखा रही हूँ। दो दिन जो हम लोग नहीं थे, बारिश हुई।
तो उतनी सी बारिश से पौधे थोड़े अच्छे दिख रहे हैं और बरसात के पानी की बात ही अलग है। तो पौधों का थोड़ा थोड़ा ग्रोथ देखिए, ये मैंने टोपियारी बनाई थी जो जेड प्लांट की, इसका भी ग्रोथ हो रहा है और दो तीन महीने में ये काफ़ी खूबसूरत बन जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे देखिए बोगनबेलिया जो मैंने लगाया है, इनमें भी कितनी अच्छी ब्लूमिंग हुई है। जितने भी गर्मी के पौधे हैं ना, सबको मैंने कंपोस्टिंग कर दी थी पंद्रह दिन पहले, तो अब इन सब में इतने अच्छे से फ्लावर आए हैं, देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। और ये वाइट वाला तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। देखिए आप लोग भी बताइए आप लोग को कैसा लग रहा है। हालांकि गर्मी इतनी ज़्यादा थी कि पौधे बहुत सारे के सारे मुरझाए जैसे हो गए थे, बहुत अच्छी ग्रोथ नहीं दिख रही थी, लेकिन दो दिन की बारिश में बहुत राहत मिली है पौधों को। और अब कुछ नए कटिंग भी मैं लगाऊंगी जब बारिश होगी तब।
तो चलिए बच्चों को दिखाती हूँ यहाँ नीचे। अच्छा बच्चे लग रहा है आगे चले गए हैं, यहाँ से अब नहीं दिख रहे हैं लोग रोड साइड की तरफ। ये गली हमारी थोड़ी लंबी है तो अभी बच्चे शोर कर रहे थे तो मैंने सोचा आप सबको दिखाऊं। और यहाँ देखिए मौसम एकदम बादल, दोपहर में देखे थे आप लोग ना, बादल लगा हुआ था, लेकिन शाम के टाइम में बिल्कुल भी बादल नहीं लगा है, बारिश बिल्कुल नहीं हो रही है, एकदम तरस रहे हैं हम लोग बारिश के लिए। और मुझे तो वेट हो रहा है कि जब बारिश होगी ना तो मैं ढेर सारे पौधे लगाऊंगी, क्योंकि सारी कटिंग मैंने जो भी लगाई थी सब की सब जल गई, कोई नहीं हुआ, बहुत सारे पौधे भी मेरे सूख गए। लेकिन कोई बात नहीं, गार्डनिंग कर रहे हैं तो इतना पेशेंस तो रखना ही पड़ेगा। और मेरे पाँच छः ऐसे मतलब पौधे सूखे हैं जिनको मैं ख़रीद के ले आई थी, बहुत मतलब वो लग रहा था, लेकिन क्या करें, कोई बात नहीं। और यहाँ देखिए सब दो दिन की बारिश में ना इन सब में ग्रोथ हुआ है, फ्लावर्स भी आ रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है गार्डन, एकदम हरा भरा सा। और देखिए क्यारियाँ ना जो इनसे भरी पड़ी हैं, सारे जो पार्टोलिका या नाइन ओ क्लाक जिसको कहते हैं, हमारे यहाँ इसको संजीवनी कहते हैं, तो इससे भरे हुए हैं। और ये देखिए अपने से ये उग आया था और एक अलग वैरायटी लग रही है और बड़ा खूबसूरत लगता है गुलदस्ते जैसा। इसको मैंने कुछ नहीं किया, ये खुद से ऐसे गुलदस्ते जैसा बना हुआ है। और ये देखिए सब सब में खूब अच्छे फूल आए हैं।
तो गार्डन में आने पे मन एकदम खुश हो जाता है, बहुत अच्छा लगता है। शाम को पूरी कोशिश रहती है कि हम लोग ऊपर आएँ। क्या हो रहा है? केक कटने की तैयारी हो रही है।
देखो मेरे हाथ। चाट लो चाट लो।
ये देखिए पहले ही चाट ली।
तो शाम को छत से आने के बाद दीपक जला करके भगवान जी के यहाँ मैं किचन में चली गई खाना वाना बनाने। मैंने सोचा आज बच्चों के लिए कुछ अच्छा बना दूँ। अच्छा क्या पूरी सब्जी ही तो बनती है, वही बनाया। और इसके बाद मेरा मन नहीं था क्योंकि पिछले दिनों इतना थकान हो गया था ना कि केक आए, लेकिन बच्चों की खुशी थी तो बच्चों और उनके पापा ने मिल कर के केक ले आ दिया। तो अब चलिए केक काटते हैं।
तो केक आ चुका है बच्चों की मर्जी से और इनके पापा की मर्जी से, मेरा मन नहीं था, लेकिन चलिए काटते हैं।
मत काटो मन नहीं
नहीं काटूंगी तो, तो केक काटते हैं। चलो को thank you आप लोगों को thank.
तो पिछले कुछ दिनों से इतना बिजी शेड्यूल था कि बिल्कुल भी सच में मन नहीं था, लेकिन बच्चे ले आ दिए हैं तो खुशी तो होती है। और फिर खुशी खुशी केक काटना हुआ और हमारा बर्थडे इस तरह से मन गया। हर साल ऐसे केक ले आते हैं लोग, इस बार तो मुझे पता चल गया था कि हाँ जा रहे हैं लोग, लेकिन हर बार क्या, पिछली बार क्या हुआ था कि सरप्राइज़ रखा हुआ था तन्वी।
बात मैं आप लोगों से बाद में करूँगी, अभी मैं केक काट लेती हूँ।
नई तरह का केक वो आया है।
हाँ प्लास्टिक कटलरी अलाउड नहीं है।
ओ ये अच्छा लग रहा है।
बहुत सुंदर क्यूट लग रहा है वही तो।
हाँ।
बहुत प्यारा है।
अच्छा लग रहा है।
बंद कर दें? और यहाँ पे हो रही है इन लोग की फोटोग्राफी पापा हैं फोटोग्राफर आया और ये देखिए आप देख सकते हैं कि फ़िल्टर
हम क्या हम मम्मी मम्मी
हाँ पापा फोटोग्राफी कर रहे हैं।
कितना कितना खतरनाक फ़िल्टर लगा चुका है यहाँ पे।
हम लोग
<laughs>
यहाँ पे तना में बैठे हैं यहाँ पे बैठी है हमारी प्यारी दादी।
ने और बताया नहीं था, पापा के साथ गई लोग कुछ लाने के बहाने से। मुझे सच में ज़रा सा भी आइडिया नहीं लगा और लेके आए थे। उसके पिछले साल इनके चाचू ले आए थे, रात को ही बारह बजे केक कट गया था। तो इस तरह से थोड़ा बहुत कुछ कर लेते हैं और अब हम लोगों का क्या ही मनना, बच्चों का मनता है तो अच्छा लगता है। हम तो नहीं चाहते कि हम लोगों का बर्थडे मने। हैप्पी बर्थडे
चलो काटो तुम।
अरे गाना हम लोग
happy birthday
दादी कहाँ गई? दादी को आ जाने दो रुक जाओ रुक जाओ। हाँ गई आई।
happy birthday dear me
चुप रहो।
चलो चलो चलो।
happy birthday
birthday
To you, happy birthday to
सरक रहा है।
हाँ इसीलिए आपको
you.
Happy birthday to me अगर सोशल मीडिया ना हो तो मैं शायद किसी को बताऊँ भी ना कि मेरा बर्थडे है, लेकिन हाँ ठीक है, थोड़ा सा स्पेशल फील आ जाता है बच्चों की वजह से और उनके पापा की वजह से। लगा कि चलो भाई ला दिए हैं लोग तो खुश होकर के काटते हैं और बर्थडे मनाते हैं। तो आप सभी मेरे बर्थडे में शामिल हो जाइए। तो इस तरह से एक छोटा सा बर्थडे मेरा मन गया।
मुँह पे लगते हुए।
पापा थोड़ा जीप चलना मामा।
मम्मी बहुत वो हो रही है
Happy birthday happy birthday happy birthday
मम्मी ज़रूरी नहीं है कि नहा के आए वो लगवाएँगे नहीं।
बाबू।
लगा लेंगे अपने
दादी तो खाती नहीं है। थोड़ा सा दादी आज ट्राई कर लीजिए।
ए मार
दादी आइसक्रीम खाएँगी।
आइसक्रीम खिलाएँगे। तो केक आया, आइसक्रीम आई और पूड़ी सब्ज़ी बनाया था, पनीर की सब्ज़ी जनरल सी बात है, हर ओकेज़न पे हम लोग बना लेते हैं और इस तरह से बर्थडे मन गया। तो जब बच्चे बड़े होने लगते हैं ना तो बहुत सारे काम बच्चों के मन से करना पड़ता है, उनको खुश देखने के लिए करना पड़ता है। तो इसलिए मैं भी खुश हो गई थी कि चलो बच्चे हैं, क्योंकि मैंने एक दो बार ना नुकर किया तो तन्वी को गुस्सा आने लगा, बोली मम्मा ये कौन सी बात होती है, हमारा मन है, हमारा भी तो कुछ मन होता है कि हम लोग बर्थडे मनाएं। हम क्या अच्छा चलो बेटा ठीक है, मैं भी खुश होकर के फिर मैंने सब कुछ किया। मैंने फिर नहीं कहा कि नहीं मुझे नहीं केक काटना था या क्यों लेके आए लोग, क्योंकि बार बार कहने से फिर मन, बच्चों का मन भी उदास हो जाता है।
लगा लगा लगाओ।
बहुत खाया मम्मी।
हाँ।
पूरा फैल गया।
ऐसे ऐसे करके भूल गए।
मम्मी को आइसक्रीम खिलाते, मम्मी नहीं खाती है केक, बता देंगे। हाथ धुलाओ फोटो।
फ़ोटो खिंचवा लो। <laughs>
हो गया?
दादी ऐसे की खा लो।
क्यों हंसने लगी है दादी?
तो यहाँ पे दादी को केक खिलाने की एक्टिंग चल रही है, जिसकी वजह से हम लोग हंस रहे हैं, क्योंकि वो बाहर का कुछ भी नहीं खाती हैं, केक समोसा ये सब नहीं खाती हैं। तो फ़ोटो के लिए एक्टिंग हो रहा था, इसलिए सब लोग हंस रहे थे।
तो फाइनली केक कट गया है और अब सब लोगों का खाना पीना होगा और आइसक्रीम भी आया है।
हाँ। पर।
तो खाना खाएँगे और इसके।
तो अब स्कूल खुल गए हैं, इसलिए जल्दी से खाना पीना भी होगा ताकि बच्चों को दस बजे तक सुला दिया जाए। मॉर्निंग में पाँच बजे तक सबको जगना पड़ता है और अब नौ बजे तक जो भी बच्चे सो रहे थे ना, उन लोगों को अब बड़ी दिक्कत हो रही है। तो सुबह जल्दी जगाना पड़ता है क्योंकि साढ़े छः तक इन लोगों को निकलना होता है स्कूल के लिए। तो अब पहले सब लोग आइसक्रीम खाएँगे, फिर खाना पीना होगा। और यहाँ पे मैंने जब आइसक्रीम निकाला तो बाबू गया, बोला कि मम्मी तुम्हारा बर्थडे है तो आज मैं सर्व करूँगा सबको आइसक्रीम और तुम भी बैठ जाओ, तुमको भी मैं आइसक्रीम दे दूँगा। तो मैं पीछे पीछे आ रही थी कि कहीं गिरा ना देंगे, तो आराम से बैठ करके और बच्चों की खुशी देखिए कि मम्मी का बर्थडे मनाना हो या पापा का बर्थडे मनाना हो तो कितने खुश हो करके। और देखिए बाबू यहाँ पे सबको सर्व कर रहा है, उसको बड़ा शौक़ लग रहा है कि मम्मी का बर्थडे हम लोग मना रहे हैं और मम्मी को अपने हाथों से दे देंगे खिलाने के लिए। अच्छा, आप लोग ये सोच रहे होंगे कि ये ब्लॉग इतना लेट क्यों आया है, क्योंकि बर्थडे तो चार जुलाई को ही था, लेकिन मुझे ना जुकाम हो गया था। अभी भी देख रहे होंगे आप लोग मेरी आवाज़ कितनी भारी लग रही है, तो इसलिए मैं एडिटिंग नहीं कर पाई क्योंकि आवाज़ अच्छी नहीं आ रही थी और बार बार जुकाम हो जा रहा है, थोड़ा सा तबीयत भी अजीब सा लग रहा था। तो मैंने सोचा थोड़ा सा आवाज़ ठीक हो उसके बाद ही मैं रिकॉर्डिंग करूँगी और फिर जो है blog डालूँगी। तो इस वजह से गैप हो गया blog का, क्योंकि आवाज़ अच्छी नहीं थी मेरी और जुकाम से मैं परेशान थी, तो थोड़ा मन भी नहीं कर रहा था। तो अब खा पी लेते हैं और इसके बाद जो है आइसक्रीम खाते खाते बच्चे अपने स्कूल की बातें बता रहे हैं। फर्स्ट डे था तो एक्साइटेड थे लोग और क्या क्या हुआ स्कूल में दोनों लोग बारी बारी करके शेयर कर रहे हैं हम लोगों के साथ। अब ये वीडियो आज यहीं एंड करते हैं और आप लोग बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर मेरे ब्लॉग आपको हमेशा देखने हो तो, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिले। तो मिलूंगी तब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching, bye bye. Video को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।